ये मेरा वुडन कटआउट होता है, ये मैं मार्केट से कटवाती हूँ। उसके ऊपर मुझे पहले इमर्शन यूज़ करना पड़ता था, लेकिन अभी रिसेंटली मुझे पिडिलाइट का फेविक्रिल टेराकोटा प्राइमर मिला और मैं इसको इसके ऊपर यूज़ कर रही हूँ। डिफरेंस मुझे अब पता चला है, वो थोड़ा सा खुरदरा था लेकिन ये चिकना है, इससे हमारा कलर कम यूज़ होता है। अभी मैं आपको यूज़ करना बताऊंगी इसको कैसे यूज़ किया जाता है। हम एमडीएफ का रॉ लेते हैं, उसके ऊपर टेराकोटा प्राइमर यूज़ करें। जब हम प्राइमर यूज़ करते हैं तो कई बार प्राइमर बहुत गाढ़ा होता है तो पानी भी यूज़ कर सकते हैं। समर्स में पंखे चलते हैं, कूलर चलता है तो हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, अदरवाइज़ हम लोग डायरेक्ट ही यूज़ कर सकते हैं इसको। इसकी शाइनिंग आपको दिख रही है। ये प्राइमर हम जब यूज़ करते हैं साथ के साथ सूखता जाता है, वुडन को एक कोटिंग मिल जाती है। और अगर हमें ज़्यादा करना है तो हम इसकी दोबारा कोटिंग भी कर सकते हैं। अभी हमारा सेकंड स्टेप कंप्लीट हुआ है। ये देखिए, हमने कुछ देर पहले ही टेराकोटा प्राइमर करके रखा है, इसकी शाइनिंग आप देख सकते हैं। इसके बाद अब हमारा काम होएगा शिल्पकार से डिज़ाइनिंग करना। अभी आप देख सकते हैं मेरे दाएं बाएं साइड्स में सभी हमने ये काम किया है शिल्पकार से। अभी मैं एक आर्टिस्ट को और बुलाऊंगी जो आपको दिखाएंगे कि शिल्पकार का काम कैसे किया जाता है। शिल्पकार की मेरी आर्टिस्ट है मेरे साथ में। ये शिल्पकार है, इसमें दो आइटम होते हैं, एक रेजिन और एक हार्डनर। जब तक हम इन दोनों को मिक्स नहीं करेंगे ये हार्ड नहीं होगा, ज़्यादा कम नहीं होएगा तभी भी नहीं सूखता ये, इसीलिए इसको हम सीज़र से बराबर बराबर काटेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको ये मिक्स करके बताएंगी मेरी आर्टिस्ट हैं जो। तब तक मिलाते रहते हैं जब तक ये दोनों का एक कलर ना हो जाए। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाता है तब हम इसका डिज़ाइनिंग चालू करते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि हमारा एक कलर में आ गया है। इस आर्टिकल पे अब हम डिज़ाइनिंग स्टार्ट करेंगे। मैं अपनी आर्टिस्टों को बुलाऊंगी ताकि वो जल्दी से इसको कंप्लीट करके आपको दिखा सके। शिल्पकार जब हम यूज़ करते हैं तो थोड़ा सा उसमें टेलकम पाउडर का भी यूज़ करते हैं ताकि हमारे हाथों पे जो भी डिज़ाइनिंग कर रहे हैं वो चिपके ना। आप देखिए, कोई भी शेप देनी होगी तो हम शिल्पकार को उसी शेप में बनाएंगे। ये डिज़ाइनिंग के लिए मैंने पत्ती बनाई है और देखिए इसको पत्ती को शिल्पकार अपने आप में ही पेस्ट हो जाता है, अदरवाइज़ हमें नीचे फेविकॉल का यूज़ भी करना पड़ता है। शिल्पकार को डायरेक्ट ही लगाया है और वो इसके ऊपर चिपक गया है।
इस आर्टिकल को जल्दी बनाने के लिए हमने ये सबसे डिज़ाइनिंग तैयार कराई है। इसको पेस्ट करने के लिए हम फेविकॉल भी यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारा आर्टिकल जो भी बने वो मज़बूत बने। हमारा ये आर्टिकल सूखा हुआ है, इसको हमने पहले से तैयार करके रखा हुआ था। अब इसके बाद हमारा अगला स्टेप होगा कलरिंग का। अभी हमने इसकी कलरिंग स्टार्ट कर रहे हैं। फेविक्रिल के एक्रेलिक कलर्स यूज़ करते हैं इन पर हम। फर्स्ट हमने स्टेप में ब्राउन कलर करना है, पूरे आर्टिकल को अच्छी तरह ढकना है डार्क ब्राउन कलर से। अब देखिए पूरे आर्टिकल पे मैंने ये ब्राउन कलर किया है और जैसे ये सूख जाएगा उसके बाद आप देख सकते हैं कि ब्राउन कलर के ऊपर हमने गोल्डन कलर का टचअप दिया है। ये हमारा आर्टिकल तैयार हो गया है एंटीक लुक में। आजकल लोग एंटीक लुक्स में कलर पसंद करते हैं और अगर हमें कलरफुल करना है तो कुछ आर्टिकल्स हमारे पीछे लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं उनको। इसी का आर्टिकल भी कलरफुल तैयार है हमारे पास। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारा कलरफुल आर्टिकल तैयार है। इसको हमने और डेकोरेशन करने के लिए फैब्रिक ग्लू से स्टोन्स की डेकोरेशन करेंगे। ये फैब्रिक ग्लू है, इससे हम लोग स्टोन्स लगाएंगे ताकि हमारा आर्टिकल और ख़ूबसूरत लगे। ये फैब्रिक ग्लू से हम लोग जो स्टोन लगा रहे हैं, इससे हमारे आर्टिकल को मजबूती भी मिलती है और ये फैब्रिक ग्लू ट्रांसपेरेंसी में आ जाता है सूखने के बाद। आप ये देख सकते हैं, इस तरीके से हम अपने आर्टिकल्स को डेकोरेट करते हैं। अब आप देख सकते हैं कंप्लीट होने के बाद हमारा आर्टिकल इस तरीके से तैयार हो जाता है। अभी हमारा ये आर्टिकल धूल मिट्टी से अगर हो भी जाता है तो गीले कपड़े से इसको पहुंचेंगे तो इसमें कुछ खराबी नहीं होगी।